नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Tecno Spark power 2 air और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में कॉल को ब्लॉक कैसे कर सकते हैं, या फिर अगर आपने कोई नंबर ब्लॉक कर रखा है और वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में से भी गायब है और आपके फ़ोन में है ही नहीं, पूरी तरह से डिलीट हो गया है, तो उसको unblock कैसे करना है, यानी कि फुल डिटेल यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, कॉल लॉग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप नॉर्मली आई बटन पे क्लिक करेंगे और मान लीजिए इसको ब्लॉक करना है तो यहाँ पे आपको ब्लॉक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इसको ऐसे ओके कर देंगे तो ये ब्लॉक हो गया है। unblock करना है तो डायरेक्टली आप यहाँ से ऐसे unblock कर देंगे इसको, तो ये ब्लू कलर का हो जाएगा। तो मान लीजिए ऐसे आपने ब्लॉक कर दिया और यहाँ पे आपको इसको ऐसे डिलीट कर देना है और ये मोबाइल नंबर आपके फ़ोन में है ही नहीं। अब इसको कहाँ से आपको ढूंढ के unblock करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे जाना है, सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे आपको ब्लॉक नंबर्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नंबर आपका ब्लॉक हो रखा है। तो नॉर्मली आप यहाँ से कट के निशान पे क्लिक करेंगे ऐसे और इसे unblock पे क्लिक कर देंगे तो ये नंबर यहाँ से हट चुका है। तो यहाँ पे अब आपको कोई सा भी नंबर देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप चाहते हैं कोई पर्टिकुलर नंबर ऐड करना तो ऐड अ नंबर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना नंबर डायल कर देंगे जो आपको ब्लॉक करना है और इसके बाद ब्लॉक पे क्लिक कर देंगे। दोबारा से जाना है, आप अपना नंबर डाल देंगे, ब्लॉक पे क्लिक करेंगे तो ये ब्लॉक हो जाएंगे। unblock करना है तो कट के निशान पे ऐसे क्लिक करेंगे और ऐसे क्लिक करेंगे तो ये unblock हो जाएंगे। तो इस टाइप से आप कॉल को ब्लॉक और unblock कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।